साथियों नमस्कार। आज आपके लिए भेड़ों में ऊन की कटाई से संबंधित वीडियो लेकर के आए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मशीन के द्वारा भेड़ के ऊन की कटाई। मैं आपको बता दूँ कि भेड़ में ऊन की कटाई की क्रिया को Shearing के नाम से जाना जाता है, यानी ऊन की कटाई करना या ऊन को कतरना। अलग-अलग भाषा में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। कुछ लोग ऊन को काटना कहते हैं, कुछ लोग ऊन को कतरना के नाम से जानते हैं। और मेन सबसे ये है कि भेड़ों में ऊन की कटाई जो अपन करते हैं, कब करनी चाहिए और साल में कितनी बार करनी चाहिए। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूँ कि भेड़ों में ऊन की कटाई सामान्यतः साल में दो बार की जाती है। जिन भेड़ों में ऊन की लंबाई ज़्यादा होती है, जिनमें ऊन ज़्यादा बढ़ती है, उनमें दो बार ज़्यादा ज़रूरी है। जबकि अपने भारत के अधिकांश भागों में जो ऊन की कटाई की जाती है वो एक बार ही की जाती है। क्यों? क्योंकि अपने यहाँ पे जो ज़्यादातर भेड़ें हैं वो ज़्यादा ऊन वाली नहीं है। सामान्य ऊन की भेड़ें होने की वजह से पशुपालक एक बार ही ऊन की कटाई करते हैं, जबकि अपने को साल में दो बार ऊन की कटाई करनी चाहिए। उससे ऊन की क्वालिटी अच्छी बनी रहती है और साथ ही साथ में भेड़ को टेम्परिंग की समस्या से बचाया जा सकता है। टेम्परिंग का मतलब यानी ऊन की वजह से गर्मी ज़्यादा होने से भेड़ है वो हाँफने लगती है, उसे टेम्परिंग कहते हैं। तो भेड़ों की ऊन की कटाई दो बार करनी आवश्यक होती है। कब करें ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले तो अपन जैसे ही सर्दी कंप्लीट होती है, फरवरी लास्ट में और मार्च पंद्रह मार्च से पहले पहले पंद्रह फरवरी से पंद्रह मार्च के बीच में अपने को ऊन की कटाई कर देनी चाहिए। और यदि सेकंड बार कोई कटाई करता है तो दूसरी ऊन की कटाई लगभग जुलाई लास्ट और अगस्त के अंदर अपने को कर देनी चाहिए। अभी जैसे आप ये देख पा रहे हैं, ये जुलाई मिड जुलाई के अंदर ऊन की कटाई है वो की जा रही है, क्योंकि ये जो दुम्बा नस्ल की भेड़ है और ये स्टॉल फीडिंग पे है, तो इसके अंदर ऊन की है वो बढ़वार जल्दी होती है, तो इसीलिए थोड़ी सी अर्ली Shearing इनमें की जा रही है, ताकि ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा ह्यूमिडिटी की वजह से पशु है वो स्ट्रेस में ना आए और उनका उत्पादन, उनका प्रोडक्शन है वो अच्छे से बना रहे। इसीलिए टाइमली Shearing यदि की जाती है तो इससे पशु कंफर्ट और पशु आरामदायक स्थिति में रहता है। अब बात यदि अपन करें कि ऊन की क्वालिटी अच्छी आए तो इसके लिए अपने को Shearing में क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला तो ये होता है कि आप जब भी Shearing करते हैं, ऊन की कटाई करते हैं, तो उससे तीन से चार दिन पहले भेड़ को या मेल जो है उसे अपने को नहला देना चाहिए। और नहलाने के दो या तीन दिन बाद में यदि अपन कटिंग करेंगे तो उससे ऊन के अंदर जो भी गंदगी थी या मिट्टी थी वो बाहर निकल जाती है, जिससे ऊन भी अच्छी गुणवत्ता वाली मिलती है। और साथ ही साथ में यदि अपन मशीन Shearing कर रहे हैं या हैंड Shearing कर रहे हैं, कैंची से ऊन की कटाई कर रहे हैं, तो भी मशीन या कैंची की इफ़िशियंसी है वो अच्छी बनी रहती है और वो ख़राब भी नहीं होती। तो अपने लिए भी इजी होता है और अपना जो इक्विपमेंट है वो भी सही बना रहता है और साथ ही साथ में ऊन की जो क्वालिटी है वो भी अपने को अच्छी मिलती है। सामान्यतः यदि अपन बात करते हैं तो अपने भारतीय भेड़ों से लगभग सालाना एक किलोग्राम ऊन भेड़ की ऊन से मिलती है, जबकि ऑस्ट्रेलियन भेड़ें और मेरिनो नस्ल की भेड़ है, रेम्बुलेट भेड़ है, उनमें यदि अपन बात करें तो उनमें ढाई से तीन किलोग्राम औसतन भेड़ की ऊन से उत्पादन होता है। अभी आप ये देख पा रहे हैं कि एक भेड़ की ऊन की कटाई करने के बाद में हमने सेकंड दुम्बा नस्ल की भेड़ की कटाई यहाँ पे शुरू कर दी है। तो मशीन से जब अपन कटाई करते हैं, कटाई करते हैं ऊन की, तो तीन से चार मिनट का समय टोटल लगता है। यदि भेड़ बड़ी है और पर्सन जो कटिंग करने वाला है वो प्रॉपर इफ़िशिएंट नहीं है तो भी पाँच से सात मिनट के अंदर आराम से भेड़ ऊन की कटाई है वो मशीन के द्वारा की जा सकती है। मशीन के द्वारा ऊन की कटाई करने के भी अपने अलग फ़ायदे हैं। एक तो एक जैसी कटिंग होती है, पशु के शरीर पे छोटे बड़े बाल नहीं रह पाते, एक जैसे सिमिलर सारे पशु देखते हैं। और ऊन जो अपने को प्राप्त होती है तो ऊन भी अच्छी क्वालिटी वाली मिलती है। सब ऊन की जो लेंथ है, स्टेपल लेंथ जिसे बोलते हैं, वो अच्छी मिलती है। और दूसरा, भेड़ के या मेल के शरीर पे जब कैंची से कटिंग करते हैं साधारण तरीके से, तो उसमें कट लगने की संभावनाएँ ज़्यादा होती है, जबकि मशीन Shearing के अंदर कट लगने की संभावनाएँ है वो बहुत कम होती है। पर फिर भी जो साथी कटिंग करता है उसको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि भेड़ की जो स्किन होती है, चमड़ी होती है, वो थोड़ी मुलायम होती है, सॉफ्ट होती है, तो वो इकट्ठी हो जाती है और इकट्ठी होने के बाद में मशीन का जो पंजा है उसके अंदर आकर के और चमड़ी में कट लग जाना एक स्वाभाविक है।
उन बातों का अपने को साथ में ध्यान रखना चाहिए। जब भी अपन कटिंग करते हैं तो भेड़ को या मेल को खड़े रख करके भी की जा सकती है और उसे साइड में लेटा करके भी की जा सकती है। यदि अपना पशु आराम से कंफर्टेबल तरीके से ज़मीन पे खड़ा है तो उसकी खड़े में कटिंग करेंगे तो अपने लिए भी ज़्यादा अच्छा है और पशु भी उसमें आरामदायक स्थिति में रहता है। तो इस तरह से अपन ऊन की कटाई है वो कर सकते हैं। ये मैंने पहले ही बताया कि साल में अपने को दो बार ऊन की कटाई कर देनी चाहिए। और बात करते हैं कैंची और मशीन Shearing के अंदर डिफरेंस की, तो ये चीज़ें भी अपन ने ऑलमोस्ट साथ में कवर कर ली है। तो इस तरह से अपने को Shearing है वो कर सकते हैं। और मशीन भी अलग-अलग तरह की, अलग-अलग साइज़ की मशीनें आज के समय में मार्केट में अवेलेबल है। छोटी मशीनें भी रहती है। ये थोड़ी मशीन आप बड़ी और हैवी मशीन देख पा रहे हो। इसमें यदि हार्ड बाल हैं बकरी के बालों की या बकरे के बालों की कटिंग, ऊँट के बालों की कटिंग आदि सब इस मशीन से की जा सकती है। हो सकता है किसी साथी के पास में या आपको कहीं मार्केट में छोटी मशीन मिल रही हो तो उससे भी आप है वो भेड़ के ऊन की कटाई है वो आराम से कर सकते हैं। एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है जिसे डिपिंग बोलते हैं। तो भेड़ के ऊन की कटाई करने के तीन से चार दिन बाद नॉर्मल साइपरमेथ्रिन या परमेथ्रिन या एमिट्राज सॉल्यूशन के घोल में भेड़ को एक बार डिप करवा देना चाहिए, जिससे भेड़ की गर्दन को बाहर रखना है और बाकी पूरे शरीर को उसमें डिप कर देंगे तो उससे शरीर पे कोई एक्सटर्नल पैरासाइट है, बाहर से कोई पैरासाइट है वो उसमें ख़त्म हो जाते हैं। तो इस तरह से अपने को Shearing का ध्यान रखना है। Shearing के बाद में अपने को डिपिंग करना ज़रूरी होता है ताकि पशु के शरीर पे जो एक्सटर्नल पैरासाइट हैं वो सब ख़त्म हो जाए। तो ये मुख्य मुख्य बातें और मुख्य मुख्य सावधानियां अपने को रखनी होती है। इसके बाद ये आप देख पा रहे हैं कुछ animals हमारे अलग हैं जिनकी अभी तक Shearing नहीं हुई है, तो इनकी भी अभी Shearing है वो इसी समय साथ में आगे से आगे एक एक करके कंटिन्यू करते जाएंगे। आप सभी साथियों का धन्यवाद, आपने इस महत्वपूर्ण वीडियो को ध्यान से सुना, सबके बारे में समझा। सभी साथियों से मैं निवेदन करूंगा कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने सभी अन्य साथियों तक इस वीडियो को पहुंचाने में हमारी मदद करें। आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।